नमस्कार, News four Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। देखिए, लोकसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में बड़ा सवाल सीट शेयरिंग को लेकर बना हुआ है और भाजपा की bihar में जो सबसे बड़ा क्षेत्र है यानी कि katihar और purnia, इन दोनों जगहों पर नजर है। लेकिन अब सवाल ये भी उठता है कि nda में कई ऐसे घटक दल शामिल है जो purnia और katihar से चुनाव लड़ना चाहते हैं। ऐसे में क्या bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ऐसा होने देंगे? क्या वो चाहेंगे कि भाजपा जो है katihar और purnia से चुनाव लड़े? क्या है इनसाइड स्टोरी, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि nda गठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर कई पेच फंसे हैं। कहा जा रहा है कि सीमांचल पर नजर गड़ाए बीजेपी की रणनीतिकार अमित शाह की विशेष नजर katihar और purnia पर बनी हुई है। वजह भी साफ है कि ये दोनों सीट पर बीजेपी के उम्मीदवार जीत दर्ज करवाते रहे हैं। एक चर्चा ये भी है कि फिल वक्त katihar और purnia के जो सांसद हैं उनके घर वापसी का भी प्लान तैयार है। आपको बताएंगे इस वीडियो में कि nda के भीतर का खेल क्या चल रहा है। तो देखिए, एक समय था जब katihar लोकसभा से बीजेपी के सांसद निखिल कुमार चौधरी हुआ करते थे। ये तीन बार यहां से सांसद रहे। पहली बार बीजेपी से निखिल कुमार चौधरी उन्नीस सौ निन्यानवे में katihar लोकसभा से चुनाव लड़े और जीते भी। वहीं निखिल कुमार चौधरी इसके बाद दो हज़ार चार और दो हज़ार नौ लोकसभा चुनाव में भी जीत हासिल की। बता दें कि दो हज़ार चौदह में katihar लोकसभा से तारिक अनवर ने जीत हासिल की थी। वहीं दो हज़ार बीस के लोकसभा चुनाव में ये सीट जेडीयू को गई और यहां से दुलाल चंद गोस्वामी ने जीत दर्ज की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में ये katihar लोकसभा के अंदर आने वाले विधानसभा क्षेत्र बारसोई से बीजेपी के उम्मीदवार बने और जीत भी दर्ज की। वहीं दो हज़ार दस में ये सीट हिस्सेदारी में जेडीयू को मिला और तब यहां से दुलाल चंद गोस्वामी उम्मीदवार बने और जीत दर्ज कर गोस्वामी की यात्रा बीजेपी से जेडीयू की शुरू हुई। बीजेपी का प्लान ये है कि उम्मीदवार सहित katihar लोकसभा सीट बीजेपी को मिल जाए, इससे दुलाल चंद गोस्वामी की घर वापसी भी हो जाए। वहीं purnia लोकसभा की कहानी भी कुछ katihar जैसी है। purnia लोकसभा से बीजेपी ने पहली बार जीत दो हज़ार चार के लोकसभा चुनाव में दर्ज की थी। तब बीजेपी के उदय सिंह उर्फ पप्पू सिंह ने जीत दर्ज की। आपको बता दें कि दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी के उदय सिंह ने जीत दर्ज की, मगर दो हज़ार चौदह में बीजेपी और जेडीयू अलग अलग होकर चुनाव लड़े। वहीं जेडीयू की तरफ से संतोष कुशवाहा और बीजेपी ने उदय सिंह को चुनावी मैदान में उतारा। इस बार बाजी संतोष कुमार ने मार ली। वहीं दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में बीजेपी और जेडीयू एक बार फिर साथ हुए और सिटिंग सीट के चलते katihar से संतोष कुशवाहा उम्मीदवार बने और वहीं नाराज उदय सिंह ने कांग्रेस का दामन थामा, पर जीत जेडीयू उम्मीदवार संतोष कुशवाहा की ही हुई। बीजेपी की इस रणनीति को अभी जेडीयू नेतृत्व से सहमति मिलनी शेष है। ऐसा माना जा रहा है कि जेडीयू को बारह सीट मिलेगी। जेडीयू के सोलह सिटिंग सीटों में चार पर बीजेपी अपना उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रही है, पर अभी इस मसले पर वार्ता होनी शेष है। वहीं विधानमंडल सत्र के समापन का इंतजार था, अब उम्मीद है कि सीट शेयरिंग को कोई राह मिल जाएगा। देखिए, लोकसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में बड़ा पेच फंस रहा है सीट शेयरिंग को लेकर, और इसमें जो दो सबसे बड़े क्षेत्र है वो katihar और purnia को लेकर भी nda में गहमा गहमी का माहौल है। वहीं जेडीयू अभी तक जो है अपनी सहमति नहीं बता रही है कि क्या भाजपा को इन दोनों सीट पर चुनाव लड़नी चाहिए कि नहीं चाहिए। सहमति देगी या नहीं देगी भाजपा को, ये तो देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे news for nation.